सर्दियों में पराठे खाने का जो मज़ा है ना, एकदम दुगना हो जाता है। एकदम सुबह के नाश्ते में एकदम गर्मा गर्म पराठे और तीखी तीखी चटनी मिल जाए ना तो क्या ही कहने, एकदम दिन बन जाता है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ mooli ke parathe, जो कि सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। वैसे कहा जाता है ना कि अगर आपने mooli ke parathe बना लिए तो आप कोई से भी पराठे बना सकते हैं, क्योंकि मूली में बहुत ज़्यादा पानी होता है और इसके पराठे बनाना इतना आसान नहीं होता है। लेकिन आज मैं आप लोगों के साथ mooli ke parathe की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही आसानी से बन कर के तैयार हो जाएगी। छोटी-छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जिससे कि आपके पराठे बहुत ही अच्छे बनेंगे बिना फटे हुए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि आटा ले लेंगे और ये जो आटा है ना डेढ़ कप के करीब है, गेहूं का आटा लिया है मैंने। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच बेसन, थोड़ा कलर के लिए, और थोड़ी सी जानते हैं पराठे जो है ना क्रिस्पी बनते हैं, ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो ऐड कीजिएगा, अदरवाइज स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही मैंने इसमें नमक ऐड कर दिया है। अब क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और सॉफ्ट सा आटा लगा करके तैयार करेंगे। आप कोई से भी स्टफिंग पराठे बना रहे हों उसमें सबसे ज़रूरी बात यही है कि आपको आटे को एकदम सॉफ्ट लचीला लगा करके तैयार करना है, तभी जो पराठे हैं ना बिल्कुल नहीं फटेंगे और बहुत ही अच्छे बनेंगे। वैसे मैंने अपनी ढेर सारी वीडियो में ये बात बताई हुई है कि जब भी आप पराठे बनाएं कोई भी स्टफिंग वाले, तो जो आटा है ना उसे अच्छे से मसलते हुए चिकना करके गूँथे और सॉफ्ट गूँथे। आप देख सकते हैं यहाँ पर आटा कितना सॉफ्ट है। इसी तरह से आपको भी लगा करके तैयार करना है। इधर मैंने टमाटर की चटनी बनाने के लिए चार टमाटर को मैंने गैस पे भुनने के लिए रखा था और ये अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, तो हम निकाल लेंगे। अब मैं यहाँ रख रही हूँ एक प्याज, एक लहसुन, मतलब एक पूरा लहसुन रखा है मैंने, और साथ ही दो हरी मिर्ची, इसे भी हम भून लेंगे अच्छे से। और जो टमाटर सेक करके रखा था ना उसे हम ढक देंगे ताकि जो इसके छिलके हैं ना अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं और निकल जाएं। अब मैंने यहाँ पर पाँच से छः मूली ले लिया है और जो मूली है ना उसकी क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखिएगा, क्योंकि जब हम इसके पानी को निकाल देंगे ना तो क्वांटिटी बहुत कम हो जाती है। और वैसे मैंने सोचा तो था कि मैं मूली के पत्तों का रायता बनाऊंगी, बट ये जो मूली थे ना वो मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किए थे, तो उन्होंने मूली को टकला करके दे दिया, मतलब इसके सारे पत्ते पहले से ही हटे थे। मूली को मैंने अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है, मतलब ऊपर में थोड़े बहुत मिट्टी के दाग लगे थे तो मैंने उसे हटा लिया है छील करके। अब मूली को ग्रेट कर लेंगे। तो जो मोटा साइज है, मतलब मोटा साइड होता है ना, एक पतला साइड होता है बारीक वाला, तो आपको मोटे साइड से अच्छे से ग्रेट कर लेना है मूली को। और अब क्या करना है, जब आप इसे ग्रेट कर लें तो तुरंत ही आपको इसमें नमक ऐड कर देना है। नमक की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है क्योंकि हम बाद में और स्टफिंग में नमक बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे, इसी वजह से। उसके बाद आपको इसे मिक्स कर लेना है और इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, तुरंत ही आपको इसे हाथों से निचोड़ निचोड़ करके इसका सारा पानी निकाल देना है।
लेकिन जब मैंने इसे हाथ से निचोड़ा ना तो मेरे हाथ जो है ना बाद में थोड़े से जल रहे थे। तो आप लोग ना क्या करिएगा ना, कोई सा भी सूती का कपड़ा ले लीजिएगा और उससे इसका पानी निकाल लीजिएगा। नहीं तो अगर हाथ जलेंगे ना तो फिर आप लोग मुझे बाद में बोलेंगे कि आपने बताया नहीं। तो यहाँ पर जो मूली है ना रेडी हो गए हैं और देखिए इसमें से कितना ज़्यादा पानी निकला है। आप चाहे ना तो इन्हीं पानी से आप आटे को भी गूँथ सकते हैं, बट मैंने आटा पहले ही गूँथ लिया था। अभी क्या करेंगे ना कि चटनी बना लेंगे, क्योंकि जब पराठे बन करके रेडी होंगे ना तो तुरंत गर्मा गर्म ही अच्छे लगते हैं खाने में, इसीलिए मैं पहले ही चटनी बना लूँगी। तो जो टमाटर है ना वो भी मतलब अच्छे से सॉफ्ट हो गए। तो हम क्या करेंगे, इसके छिलके को हटा लेंगे और ये बहुत ही बेसिक बट बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है चटनी। आप पराठे के साथ खाएं, किसी भी रोटी पूड़ी राइस के साथ खाएं, ये चटनी बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो यहाँ पर जो लहसुन थी ना उसे भी मैंने अच्छे से छील लिया है, बहुत ही आसानी से छिल जाता है। मैंने यहाँ पर एक चॉपर ले लिया है। अब क्या करेंगे कि जो प्याज है ना उसे भी छील लेंगे और काट लेंगे चार चार टुकड़े में और इसमें हम चॉपर में डाल देंगे। साथ ही जो मिर्च भुनी थी वो ऐड कर देंगे और जो लहसुन थी ना वो भी ऐड कर देंगे। ध्यान रहे इनमें से किसी भी चीज़ को धोना नहीं है, नहीं तो इसका जो स्मोकी फ्लेवर है ना वो निकल जाएगा। साथ ही मैंने यहाँ पर धनिया लिया है, मतलब थोड़े से धनिया की क्वांटिटी ज़्यादा रखेंगे। सारे को मैंने यहाँ पर चॉपर में डाल दिया है, सिर्फ टमाटर को छोड़ करके। टमाटर को हम बाद में ऐड करेंगे। देखिए यहाँ पर बाकी की चीज़ें थोड़ी सी मतलब दरदरी हो गई हैं, लास्ट में टमाटर ऐड करेंगे। अगर स्टार्टिंग में ही टमाटर को ऐड कर देंगे ना तो जो चटनी है ना बहुत ज़्यादा मतलब बारीक हो जाएगी। और ये जो चटनी है ना थोड़ी सी दरदरी अच्छी लगती है। आप चाहे तो मिक्सर में भी चला सकते हैं या फिर इसे सिलबट्टा खलबट्टा किसी में भी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे से बारीक हो जाती है और अच्छी लगती है खाने में। तो मैंने यहाँ पर आज चॉपर का ही यूज़ किया है। देखिए जो चटनी है हमारी कितनी अच्छी से बारीक पिस गई है, मतलब हल्की सी दरदरी है, मतलब इसी तरह का टेक्सचर मुझे चाहिए था यहाँ पर। बस आपको क्या करना है ना कि प्याज मिर्च लहसुन वगैरह को पहले ही ग्राइंड मतलब बारीक कर लेना है, उसके बाद लास्ट में टमाटर ऐड करिएगा तो जो चटनी की कंसिस्टेंसी है ना बहुत ही परफेक्ट आएगी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक, साथ ही थोड़ी सी मैंने यहाँ पर चीनी ऐड की है जिससे कि खट्टा मीठा वाला टेस्ट है। अगर आपको नहीं पसंद तो स्किप कर सकते हैं। साथ ही मैंने एक चम्मच के करीब सरसों का तेल ऐड किया है। बहुत लोग बोलते हैं कि इससे क्या मतलब सरसों के जो तेल है उसका क्या कच्चापन नहीं आएगा। इसी कच्चेपन से जो चटनी है ना उसका स्वाद दुगना हो जाता है। ट्राई कीजिएगा। बट फिर भी अगर आपको मतलब सरसों का तेल नहीं पसंद या फिर उसका फ्लेवर नहीं पसंद ना तो आप क्या कीजिएगा कि ऑलिव ऑयल भी ऐड कर सकते हैं या फिर कोई सा भी तेल जो खाते हो।
इधर मैंने अदरक, मिर्च, धनिया और साथ ही जीरा चारों चीज़ें यहाँ पर कूट ली है और इसे हम मूली में ऐड कर देंगे। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले वगैरह नहीं डलते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हरा धनिया, एक छोटा चम्मच आमचूर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, साथ ही एक मुट्ठी भर के मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आलू भुजिया। कोई सा भी भुजिया सेव आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इससे क्या होगा ना कि मूली में जो भी थोड़ा मोड़ा मॉइस्चर बचा होगा ना वो इससे सोख जाएगा और बिल्कुल भी जो पराठे हैं ना फटेंगे नहीं और बहुत ही ज़्यादा अच्छे बन करके तैयार होंगे। अपना ये किसी भी स्टफिंग वाले पराठे में ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे पराठे बन करके तैयार होंगे। और इससे जो पराठे का टेस्ट है ना वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। मैंने पहले भी इस तरह की रेसिपी शेयर की हुई है, जब मैंने गोभी के पराठे बनाए थे तब मैंने उसमें भी आलू भुजिया ऐड किया था। मैं जब भी कोई इस तरह के पराठे बनाती हूँ जिसमें बहुत ज़्यादा पानी मतलब निकलता है स्टफिंग से, तो आप इस तरह से ट्राई कीजिएगा, पराठे बहुत ही अच्छे बनेंगे। आटे की लोई ले ली है और मैंने इसमें मतलब कटोरी का शेप दे दिया है। आटे को सॉफ्ट रखिएगा तो सारी चीज़ें बहुत ही आसानी से हो जाएंगी, बिल्कुल भी पराठे फटेंगे नहीं और इसकी स्टफिंग भी बहुत ही अच्छे से हो जाएगी। बहुत लोग क्या करते हैं ना कि दो दो रोटियां बेलते हैं, फिर बीच में स्टफिंग रखते हैं, फिर साइड से उसे दबाते हैं, तो वो जो पराठा होता है ना बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता है खाने में, साइड साइड आटा आटा लगता है। इस तरह से ट्राई कीजिएगा, छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स है, इससे पराठे बहुत ही अच्छे बन करके तैयार होंगे, बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। आप पराठे बनाने में इतने मास्टर हो जाएंगे ना कि आपको खुद पे यकीन नहीं होगा कि आपने इतने अच्छे, इतने लाजवाब पराठे बना करके तैयार कर लिए, वो भी बिना फटे बिना फेल हुए। तो देखिए मैंने जो पराठे हैं ना उसे बटर से मतलब सेका है, आप किसी भी चीज़ से सेक सकते हैं। पराठे को मैंने यहाँ पर यूनी रैप में रखा है क्योंकि जो पराठे हैं ना सॉगी नहीं होंगे, इसी वजह से। देखिए यहाँ पर मैं दूसरा पराठा भी दिखा रही हूँ सेक करके, बहुत ही अच्छे पराठे बन करके तैयार होते हैं। और इन मूली के पराठों का जो टेस्ट है ना उस टमाटर की चटनी के साथ एकदम दुगना हो जाता है, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं पराठे। एक बार इन सर्दियों के मौसम में आप पराठे को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, ब्रेकफास्ट में तो एकदम मस्ट ट्राई वाली रेसिपी है। देखिए मैं आपको यहाँ पर एक पराठा तोड़ करके दिखाती हूँ, आप इसके अंदर की स्टफिंग देख सकते हैं। चारों साइड इवनली जो स्टफिंग है ना एकदम फैली हुई है और कहीं से भी पराठा फट करके बाहर नहीं निकला है। कैसी लगी आपको आज की ये पराठे की रेसिपी मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा और ट्राई कीजिएगा घर पे। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye, take care.